Hello everyone, welcome back to my channel. So अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो ये है fauqania science का पार्ट 2। पार्ट 1 में आप लोगों को VVI question answer कराई थी और आज इस Video में यानी कि साइंस के पार्ट 2 में VVI objective question कराने वाली हूँ। ठीक है, तो आप लोग Video को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए मैं Video को शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले आप लोग जानिए साइंस में कितने चैप्टर हैं। ठीक है, टोटल कितने चैप्टर हैं और कितने चैप्टर से सवाल पूछे जाते हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टोटल 14 चैप्टर है साइंस में। ठीक है, इसमें आप लोग का फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों का तीनों इसमें मिक्सअप है। ठीक है, तो यहाँ पर आप सभी देखिए सबसे पहला चैप्टर है chapter 1 chemical reactions and equation. फिर सेकेंड चैप्टर देखिए एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स, और chapter 3 metals and non metals, chapter 4 carbon and its compound. फिर चैप्टर 5 आप लोग देखिए periodic classification of elements, chapter 6 life process. उसके बाद देखिए आप लोग चैप्टर 7 है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। फिर देखिए यहाँ पे चैप्टर 8 है how to organism reproduce. तो यहाँ पे आप लोग सब देख सकते हैं, यहाँ तक आप लोग का चैप्टर 5 तक केमिस्ट्री से है। ठीक है, चैप्टर 5 तक केमिस्ट्री है। Then उसके बाद आप लोग देखिए चैप्टर 6 से बायोलॉजी स्टार्ट होता हुआ। सिर्फ केमिस्ट्री आप लोग का 5 चैप्टर है और बायोलॉजी आप लोग देखें यहाँ पर चैप्टर 9 हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन। तो यहाँ तक आप लोग के बायोलॉजी के चैप्टर हैं। तो टोटल आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं केमिस्ट्री के आप सभी के 5 चैप्टर हैं और बायोलॉजी के 1, 2, 3, 4। तो बायोलॉजी के 4 चैप्टर हैं और केमिस्ट्री के 5 चैप्टर है। फिजिक्स में आप सभी देखिए light reflection and refraction, the human eye and the colourful world, electricity, magnetic effects of electric current. फिर यहाँ पे आप लोग देखिए सोर्सेस ऑफ एनर्जी। तो यहाँ पे आप सभी देखिए टोटल फिजिक्स में कितने चैप्टर हैं, तो 1 2 3 4 और एक ऊपर और था 5। ठीक है, 5 और एक और है 6। ठीक है, तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, नहीं 5 ही चैप्टर है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग को समझ में आ गया केमिस्ट्री में 5 चैप्टर, बायोलॉजी में 4 चैप्टर और फिजिक्स में 5 चैप्टर, टोटल हो गए 14 चैप्टर। सबके नाम आप लोग देख लीजिए। अगर आप लोग फुल Video देख लेंगे यानी कि चैप्टर आप लोग पढ़े रहेंगे तब तो और आसानी रहेगा आप लोग को क्वेश्चन बनाने में। फिर भी यहाँ पे मैं आप लोग को important objective question, important subjective question कराऊंगी। तो यहाँ पे देखिए आप लोग सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1। ऊपर यहाँ पे देखिए नोट्स में कुछ दिया हुआ है, ये सारे मौरूज़ी सवालात है। मंदरजा ज़ैल सवालात के 4 मुमकिन जवाबात दिए गए हैं, इनमें से सही जवाब मुंतखब कीजिए। यानी कि यहाँ पे आप सभी देखिए जो सवाल दिए हुए हैं इसमें 4 जवाब, यानी कि यहाँ पे 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों में से आप लोगों को किसी एक पर टिक करना है जो कि करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए एक इक्वेशन दिया हुआ है और पूछ रहा है इस तामिल में कौन सा अमल हो रहा है। तो यहाँ पे आप सभी देखिए ऑप्शन नीचे मेंशन है, यहाँ पे मैं डायरेक्ट आंसर बता देती हूँ। तो जवाब आप लोग का हो जाएगा हटाओ तामिल, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। फिर देखिए सवाल 2, यहाँ पे फिर इसमें इक्वेशन दिया गया है और उसमें पूछ रहा है इसमें कौन सा अमल हुआ है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, आप सभी का हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। ठीक है, तकसीद व तहवील दोनों यानी कि रिडॉक्स हो रहा है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये सवाल नंबर 3, इसमें भी आप लोग देख सकते हैं इक्वेशन ही है। जैसे कोयला का एहतराक C + O2 यानी कि CO2 कौन सा तामिल है? तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इत्तेहादी तामिल, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। फिर देखिए दूसरा क्वेश्चन, यहाँ पे मैं आप लोग को 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाली हूँ टोटल। ठीक है, फिर यहाँ पे आप लोग देखिए मंदरजा ज़ैल में कौन सा, जहाँ पे मंदरजा ज़ैल लिखा रहा है समझ जाइए मंदरजा ज़ैल यानी कि नीचे जो दिया गया हुआ है। ठीक है, मंदरजा ज़ैल में से कौन सा मसावात मुतवाज़िन है, यानी कि यहाँ पे आप लोग देखिए जो इक्वेशन यहाँ पे दिए हुए हैं कौन सा यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, तो यहाँ पे आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट। फिर यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैग्नीशियम के फीते को खुली हवा में जलाने से क्या होगा? तो क्या होगा, चमकदार सफ़ेद रोशनी होगी, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि माई तामिल के मसावात में माहसल किस तरफ लिखे जाते हैं? तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं दाहिने जानिब, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा आप सभी का राइट। फिर देखिए दूसरा क्वेश्चन, कौन सा फॉर्मूला ग्लूकोज के लिए दुरुस्त है? तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, याद भी होगा आप सभी को C6H12O6, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट। फिर सवाल 9 देखिए, वह तामिलात जिनमें तवानाई जज्ब की जाती है क्या कहलाती है? तो हरारत खोर, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अमल के ज़रिया चूना पत्थर तब्दील होकर CaCO3 CaO plus CO3 में बदलता है? तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं हरारती तहलील, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा आप सभी का करेक्ट। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए और भी मारूजी सवालात हैं, हर चैप्टर से मैं ली हूँ। यहाँ पे पूछ रहा है मंदरजा ज़ैल सवालात, यानी कि वही यहाँ पे नोट्स दिए हुए हैं और यहाँ पे सवाल दिए हुए हैं, उसके ऑप्शन दिए हुए हैं और आंसर मैं यहाँ पर आप लोग को बता देती हूँ। जब कोई तेज़ाब किसी धात के साथ तामिल करता है तो आम तौर पर कौन सी गैस खारिज होती है? ऑप्शन नीचे दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए O2। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप सभी यहाँ पर, वेंस पर ज़िंदगी मौजूद नहीं है क्योंकि, तो यहाँ पे आप सभी देखिए सल्फ्यूरिक एसिड के सफ़ेद और जर्द बादल हैं, इसी वजह से। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। फिर देखिए क्वेश्चन 3, शहद की मक्खी के काटने पर दर्द की जगह पर क्या मलना चाहिए जिससे फ़ौरन आराम मिलता है? तो यहाँ पे ऑप्शन आप लोग देखें, इन सभी का आंसर नीचे यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा NaHCO3। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोरेक्स बनाने में किसका इस्तेमाल होता है? तो यहाँ पर आप सभी का Na2CO3 10H2O, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। फिर यहाँ पे आप लोग देखें, यहाँ पे पांचवा क्वेश्चन, एक महलूल सरख लिटमस को नीले में तब्दील कर देता है, उसकी पीएच कदर क्या हो सकती है? तो यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि 10। फिर यहाँ पे आप सभी देखिए दूसरा क्वेश्चन, तो यहाँ पे पूछ रहा है बदहज़मी के इलाज के लिए इनमें से किस किस्म की दवाएं इस्तेमाल की जाती है। ऑप्शन नीचे यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं मेंशन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा एंटासिड, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ताज़ा दूध की पीएच 6 होती है, ठीक है, ताज़ा दूध की पीएच 6 होती है, जब दही में तब्दील होता है तो उसकी पीएच किस कदर तब्दील होगी? तो यहाँ पे आप सभी ऑप्शन देख सकते हैं, 6 से ज़्यादा, 7 से ज़्यादा, 6 से कम, कोई तब्दीली नहीं। तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, 6 से कम। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग देखिए, जो एहसास पानी में तहलील परेज़ है उसको क्या कहते हैं? पजेज है, ठीक, पजेर है तो उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे आप लोग ऑप्शन देख सकते हैं, नमक, तेज़ाब, शहद, अल्कली। तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा अल्कली, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी का करेक्ट आंसर अल्कली हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अल्कोहल और ग्लूकोज के मरकबात में कौन सी खसूसियात नहीं होती? ऑप्शन यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं मेंशन है। तो यहाँ पे आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा तेज़ाबी, ठीक है, ऑप्शन बी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तेज़ाबी बारिश में पीएच की मकदार कितनी होती है? ऑप्शन नीचे मेंशन है। तो यहाँ पे आप लोग का 5.6 से कम, तो यहाँ पे आप लोग का ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया यानी कि MgOH2 का इस्तेमाल किस काम में होता है? तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं एंटासिड में, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। फिर यहाँ पे देखिए क्वेश्चन 12, टमाटर में कौन सा तेज़ाब मौजूद होता है? तो टमाटर में कौन सा तेज़ाब मौजूद होता है? तो यहाँ पे आप लोग का हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑक्सिलिक एसिड, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्लास्टर ऑफ पेरिस का कीमियाई फार्मूला कौन सा है? तो ये आप लोग को याद भी होगा, CaSO4 1/2 H2O, ठीक है। फिर तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, ठीक है। चलिए फिर देखिए दूसरा क्वेश्चन, मंदरजा ज़ैल में कौन सा जोड़ हटाओ तामील करेगा? तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे हो जाएगा आप सभी का करेक्ट आंसर सी, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, इसे आप लोग टेस्ट के रूप से भी ले सकते हैं। यहाँ पे आंसर मेंशन नहीं है, सिर्फ क्वेश्चन दिया हुआ है और उसके ऑप्शंस दिए हुए हैं और यहाँ पे जवाब नहीं दिया हुआ है। तो आप लोग इसे प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, आप लोगों को आंसर लास्ट में मिल जाएगा। इसका आप लोग स्क्रॉल डाउन थोड़ा करेंगे नीचे तो आप लोग को सबसे लास्ट में यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। जब तक आप लोग यहाँ पे देखिए, इसमें है आप लोग का टोटल 14 क्वेश्चन है। आप लोग प्रैक्टिस कीजिए और फिर आप लोग कॉपी में हो सके तो आप लोग नंबर वाइज लिख सकते हैं, 1 का ए होगा, 2 का बी होगा, इस तरह से आप लोग लिख लीजिए। उसके बाद आप लोग आंसर यहाँ पे मिला सकते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे मैं आप लोग को कौन सा क्वेश्चन बताई, तो 1 तक बता चुकी हूँ। अब क्वेश्चन 2 देखिए, इनमें से कौन सा तरीका लोहे के सामान को जंग लगने से बचाने के लिए मौजू है? तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ऑप्शन मेंशन है, लेकिन आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, मज़कूरा बाला सभी, ठीक है। जितने भी यहाँ पे आप लोग देख रहे हो ना, सारे के सारे आंसर करेक्ट है। फिर यहाँ पे आप सभी देखो क्वेश्चन 3, कोई अंसर ऑक्सीजन से तामिल करके मरकब बनाता है जिसका नुक्ता गदाखत ज़्यादा होता है, या ये मरकब पानी में भी हल पजीर है। ये आंसर क्या हो सकता है? लोहा हो सकता है, कार्बन हो सकता है, क्या हो सकता है? तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कैल्शियम होगा, ठीक है। यहाँ पे आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट, कैल्शियम। फिर यहाँ पे आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सबसे ज़्यादा वर्क पजीर यानी कि मोलेबिलिटी, ठीक है, धात इनमें से कौन है? तो यहाँ पे आप लोग ऑप्शन देख सकते हैं, लोहा, सोना, कॉपर, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? तो यहाँ पे आप लोग देखिए मरकरी होगा, नहीं, लोहा नहीं, कॉपर नहीं, सोना हो जाएगा राइट आंसर। 4 का सी करेक्ट। अब यहाँ पे देखिए इनमें कौन सी धात ठोस नहीं है? पोटेशियम नहीं होगा, मैग्नीशियम ये भी नहीं होगा, लिथियम ये भी नहीं होगा, पारा हो जाएगा करेक्ट। 5 का सी हो जाएगा आप लोग का राइट आंसर। फिर ये देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, इनमें कौन सी धात हवा में चकाचौंध रोशनी के साथ जलती है? ऑप्शन देखिए मैग्नीशियम, सोडियम, लिथियम, कोई नहीं। तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, मैग्नीशियम। फिर देखिए क्वेश्चन 7, इनमें से कौन सी धात ठंडे पानी के साथ तामिल करके हाइड्रोजन गैस पैदा करती है? ये तामिल इतना तेज़ और हरारत ज़ा होता है कि हाइड्रोजन गैस में आग पकड़ लेता है। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, नीचे दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग ऑप्शन देखिए, सोडियम, कैल्शियम, सीसा, जस्ता। तो यहाँ पे आप लोग इनमें से कौन सी धात गर्म पानी में तामिल करती है और तैरने लगती है? ऑप्शन यहाँ पे मेंशन है सोडियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, प्लेटिनियम। तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी धात सबसे ज़्यादा तामिल पजीर है? ऑप्शन कॉपर, मरकरी, चांदी, पोटेशियम। तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा पोटेशियम, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी धात सबसे कम तामील पजीर है? सोना, लेड, जंग, कैल्शियम। करेक्ट आंसर हो जाएगा सोना, यानी कि ऑप्शन ए। फिर क्वेश्चन 11 देखिए, किस आंसर का एटमी अदद 17 है? ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे मेंशन है, तो ऑप्शन देखिए नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर, क्लोरीन। तो यहाँ पे आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, क्लोरीन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैल्शियम का एटमी अदद क्या है? 20, 15, 13, 11। तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा 20, यानी कि ऑप्शन ए। कशराज में, ये आप लोग का ऑप्शन 13, ठीक है, कशराज में कुदरती तौर पर पाए जाने वाले अनासर या मरकबात क्या कहलाते हैं? ऑप्शन यहाँ पे मेंशन है, तो यहाँ पे आप लोग का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, ठीक है, मादनियात। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये आप लोग देख सकते हैं इस Video का आखिरी क्वेश्चन है। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देखिए आंसर भी नीचे दिया हुआ है, क्लियर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है, एल्युमिनियम ऑक्साइड और जंग ऑक्साइड तेज़ाबी और असासी दोनों किस्म के ऑक्साइडों की खसूसियत रखते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे आप सभी का हो जाएगा एम्फोटेरिक, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो यहाँ तक आप लोग के 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। ठीक है, और जो कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बचे हैं मैं आप लोग को दूसरे पार्ट में करा दूंगी, then आप लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन में करा के कंप्लीट करा दूंगी साइंस का पूरा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन। फिर मिलती हूँ दूसरे Video में।